Sabarmati Online Classes में आप सभी का स्वागत है। तो इस वीडियो में हम class12english के अंतर्गत most important article board exam के लिए देखेंगे The_Olympic_game_and_India। तो इस प्रकार से गेम को लेकर, मोस्टली ओलंपिक गेम को लेकर आपके पेपर में Article आ जाए या इंडिया में गेम को लेकर Article आ जाए तो आप इस Article को लिख सकते हैं बहुत ही आसानी से। तो चलिए देखते हैं The_Olympic_game_and_India पर Article। तो शुरुआत की लाइन में यहाँ पर हम पोयम लिखते हैं, work while you work and play while you play, that is the way to be happy and gay. तो इस प्रकार से आपको आसानी से ये पोयम याद हो जानी है। Work while you work and play while you play, that is the way to be happy and gay. इसके बाद यहाँ से आगे स्टार्ट करते हैं, no nation in the world can live in isolation. तो नो नेशन, कोई भी राष्ट्र नहीं है, इन द वर्ल्ड ब्रह्मांड में, संसार में, can live in isolation. Isolation means होता है एकांत में, जो एकांत में रहता हो। There has to be a common platform. यहाँ पर जितने भी नेशन हैं इनके पास एक कॉमन प्लेटफॉर्म है। Where the people of various nation, जहाँ पर अनेक प्रकार के राष्ट्रों से जो लोग होते हैं वो मीट मिलते हैं, इररेस्पेक्टिव की अपेक्षा of their race. Race means होता है जाति, कलर रंग एंड रिलीजन और धर्म। तो यहाँ पर कहा जा रहा है कि जाति, रंग और धर्म की अपेक्षा अलग-अलग देश से लोग यहाँ पर आकर मिलते हैं। आगे यहाँ पर हम लिखते हैं कि Olympic games are held every 4 year. तो जो ओलंपिक गेम है वो प्रत्येक 4 साल में आयोजित होते हैं। तो यहाँ पर हम बताते हैं कि जो ओलंपिक गेम है वो प्रत्येक 4 वर्ष में आयोजित होते हैं। तो इसे हम हाईलाइट कर देते हैं कि Olympic games are held every 4 year. इसके आगे हम लिखते हैं the Olympic games were started, की जो ओलंपिक गेम है वो स्टार्ट हुए थे इन ग्रीस, कहाँ पर? ग्रीस में, इन 776 मीन्स 776 बीसी में। तो 776 बीसी में जो ओलंपिक गेम है ये स्टार्ट हुए थे ग्रीस में। इसके बाद आगे हम बताते हैं the first Olympic were held in Paris. तो जो पहला ओलंपिक गेम है वो कहाँ पर आयोजित किया गया था? पेरिस में आयोजित किया गया था। इन द ईयर, तो यहाँ पर बताते हैं किस सन में, तो 1896 में, 1896 में फर्स्ट ओलंपिक जो है हेल्ड किए गए थे पेरिस में। इसके बाद आगे बताते हैं द मोस्ट इंटरेस्टिंग फीचर, जो महत्वपूर्ण बात है, इंटरेस्टिंग जो फीचर है, जो विशेषता है ओलंपिक गेम की, वो ये है इट्स सिंबल, वो इसका प्रतीक है, इसका जो प्रतीक चिन्ह है वो ये है। Symbol consist of 5 ring. तो इसका जो सिंबल है इसमें 5 रिंग है, इसमें 5 गोले हैं, इंटरलिंक्ड जो एक दूसरे से जुड़े हुए हैं इन ए चेन, एक चेन के रूप में।
ऑन द व्हाइट बैकग्राउंड, तो व्हाइट बैकग्राउंड में फाइव जो रिंग हैं ये इंटरलिंक्ड हैं। आगे यहाँ पर लिखते हैं द रिंग्स सिंबलाइज, जो यहाँ पर पांच रिंग हैं ये किसको प्रदर्शित करते हैं, द फाइव कॉन्टिनेंट्स। तो जो हमारे पांच महाद्वीप हैं इनको प्रदर्शित करते हैं ये पांच रिंग। तो जो हमारा ओलंपिक गेम का साइन है इसमें पांच रिंग जो होते हैं वो पांच महाद्वीपों का कॉन्टिनेंट्स को प्रदर्शित करते हैं, जिसके अंतर्गत हम बताते हैं एशिया महाद्वीप आता है, यूरोप महाद्वीप आता है, अफ्रीका महाद्वीप, ऑस्ट्रेलिया और अमेरिका। तो जो हमारे पांचों महाद्वीप हैं उनको ये प्रदर्शित करता है। इसके बाद यहाँ पर हम बताते हैं each rings is of a different colour. जो पांचों रिंग है ना इनका अलग अलग कलर है, दैट इज जो कि है blue, yellow, black, green and red. तो इस प्रकार से ब्लू हो गया, येलो हो गया, ब्लैक हो गया, ग्रीन हो गया एंड रेड। तो इस प्रकार से पांच कलर के हमारे यहाँ पर रिंग्स हैं ओलंपिक गेम के सिंबल में। इसके बाद आगे हम इंडिया की बात करते हैं तो इंडिया इज आल्सो पार्टिसिपेटेड, जो भारत है वो इसमें हिस्सा लेता है, भाग लेता है एवरी टाइम, प्रत्येक बार इसमें भाग लेता है। किसमें? ओलंपिक गेम में। इंडियन हॉकी टीम, जो भारतीय हॉकी टीम है, हैज़ वॉन, उसने जीता है the gold medal many times. तो कई बार ओलंपिक गेम्स में जो इंडिया है इसने हॉकी की टीम जो इंडिया की है इसने गोल्ड मेडल जीता है। एंड आल्सो और साथ ही साथ शूटिंग जो हो गया हमारा, टेनिस जो हो गया और वेट लिफ्टिंग हो गया, इसमें भी इंडिया जो है वो मेडल जीतता है। इसके बाद लास्ट में यहाँ पर हम एक कोटेशन लिख देते हैं, खेलेगा इंडिया तो खिलेगा इंडिया। इसी के साथ में हमारा जो आर्टिकल है द ओलंपिक गेम का वो कंप्लीट हो जाता है। तो यहाँ पर हम कोटेशन लिखते हैं, खेलेगा इंडिया तो खिलेगा इंडिया। तो इस प्रकार से जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट आर्टिकल है the Olympic game and India board exam के लिए class12 के लिए आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। तो इस प्रकार से हमारा article the_Olympic_game_and_India कंप्लीट हो जाता है। Thank you.